हेलो बच्चों, आज की कक्षा में हम लेते हैं फिर से HUMAN REPRODUCTION चैप्टर का आगे का भाग। अब तक हमने देखा था gametogenesis, menstruation cycle, male and female reproductive system और उसके आगे का पार्ट आज हम देखते हैं। तो थोड़ा सा HUMAN REPRODUCTION आ, से अलग होते हुए आपको एक बात मैं बताना चाहती हूँ जो कि आपकी परीक्षाओं में, प्रतियोगी परीक्षाओं में, बोर्ड में अक्सर पूछा जाता है। और आप अपने आसपास जानवरों को देखते भी हैं, उनके बिहेवियर को स्टडी भी करते हैं और आप जानते भी हैं कि कुछ खास समय में उनका जो व्यवहार है, उनका जो बिहेवियर है वो चेंज हो जाता है। और वो जो चेंज होता है वो स्पेशली फीमेल में परिवर्तन वो देखा जाता है। और फीमेल में जो परिवर्तन होता है, खास करके जो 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 बच्चे पेट डॉग्स रखते हैं, जो बच्चे अपने साथ पालतू कुत्ते रखते हैं, वो जो डॉग्स रखते हैं, तो उनको ये पता होता है कि एक ख़ास पीरियड आता है जिसमें कि फीमेल डॉग का सेक्सुअल अर्ज बहुत बढ़ जाता है। ऐसे पीरियड को जो उनका ब्रीडिंग पीरियड होता है उसमें ख़ास तरह का एक ब्लड सर्कुलेशन और उनका साथ ही साथ जो एस्ट्रोजन जो लेवल ऑफ हार्मोन है वो बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है उनके ब्लड में। तो they get an extreme sexual urge और इस पीरियड को हम कॉमन लैंग्वेज में हीट्स कहते हैं, H E A T S, heats. इस साइकिल को जो कि ब्रीडिंग पीरियड में एक बार देखी जाती है या कई बार भी देखी जा सकती है, पर वो एक खास ब्रीडिंग पीरियड में होती है। अगर हम मनुष्यों की बात करें, मैन की बात करें, ह्यूमन साइकिल की बात करें, तो ह्यूमन फीमेल में केवल आ, ऐसा नहीं है कि केवल एक बार मेंस्ट्रुएशन साइकिल आया। There is a puberty and there is a menopause. तो प्यूबर्टी से लेकर के मेनोपॉज तक, मतलब आप तकरीबन ये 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 अंदाज लगाइए कि 12 से 13 बरस की उम्र से लेकर के 50 वर्ष की उम्र तक ये मेंस्ट्रुएशन साइकिल कंटिन्यूएशन में रहता है। इस मेंस्ट्रुएशन साइकिल का जो पीरियड है हमको पता है कि वंस इन अ मंथ होता है, 28 दिनों का होता है और हमने इसकी डिटेल पिछली कक्षाओं में देखी है। आज हम जिस साइकिल की बात कर रहे हैं वो है एस्ट्रस साइकिल। और एस्ट्रस साइकिल वो साइकिल है जो कि पशुओं में या अन्य जानवरों में the other animals shows in the breeding period with the very high level of hormone estrogen. तो जो प्रेगनेंसी हार्मोन्स होते हैं उनका लेवल बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है, उनका सेक्सुअल अर्ज बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है, इसको कॉमनली हम हीट्स कहते हैं। अगर ये ब्रीडिंग सीजन में एक बार अटेंड की जाती है फीमेल के द्वारा तो इसको हम मोनोएस्ट्रस कहते हैं, जैसे कि डॉग।
डॉग्स जो होते हैं मोनोएस्ट्रस होते हैं, उनमें एक बार ये अर जाती है, एक ब्रीडिंग सीजन में एक बार। पर अगर ये कई बार आती है, जैसे कि माउस है, हॉर्स है, स्क्विरल है, गिलहरी है, तो उसको हम कहते हैं पॉलीएस्ट्रस साइकिल। अब इनके जो सेक्सुअल बिहेवियर चेंजेस होते हैं ब्रीडिंग पीरियड में और उस समय जो इनका ब्रीडिंग साइकिल्स होता है फीमेल में, उसको ही हम एस्ट्रस साइकिल कहते हैं। आई बात समझ में? तो एस्ट्रस साइकिल पे सवाल पूछे जाते हैं प्रतियोगी परीक्षाओं में भी और आपके बोर्ड की परीक्षा में भी। अब HUMAN REPRODUCTION में हम वापस लौटते हैं। हमने गैमेटोजेनेसिस देखा था, गैमेट का फॉर्मेशन देखा था, स्पर्म देखा था, ओवा देखा था। थोड़ा सा हम उसके स्ट्रक्चर को देख, देखते हैं। देखिए, आप अगर स्पर्म के स्ट्रक्चर को देखते हैं तो you find कि जो स्पर्म है इसमें आपको ऊपर एक्रोसोम दिख रहा है और एक्रोसोम आपको पता है गोल्गी बॉडी से बना होता है। एक्रोसोम के नीचे आपको नेक पीस दिख रहा है और नेक पीस के नीचे आप देखिए यहाँ पर आपको मिडिल पीस दिख रहा है। मिडिल पीस में आपको स्पाइरल इस तरह के स्ट्रक्चर्स दिख रहे हैं जो कि माइटोकॉन्ड्रिया से बनते हैं और माइटोकॉन्ड्रिया का काम ही है पावर हाउस की तरह एनर्जी प्रोड्यूस करना, एनर्जी बनाना, एनर्जी देना। तो चूँकि स्पर्म को ट्रैवल करना होता है इसलिए it needs energy. उसके बाद आता है टेल पीस। टेल पीस में एक्चुअली माइक्रोट्यूब्यूल फिलामेंट्स होते हैं। ये सब हमारा दोहराव वाला, अ, पार्ट हो रहा है क्योंकि हमने पिछली कक्षा में भी इसको देखा है। ओवम का अगर स्ट्रक्चर आप देखते हैं तो ओवम में देखिए, ओवम में आपको, अ, एक न्यूक्लियस दिख रहा है और उसके ऊपर में आपको कई सारे सेल्स की लेयर जमी हुई दिख रही है। इसको हम कहते हैं corona radiata. What do we call it? Corona radiata. Corona radiata के अंदर देखिए एक लेयर आपको दिख रही है, सिंगल लेयर, वो उसको हम कहते हैं जोना पेलुसिडा। अभी ये जो स्पर्म है, इस स्पर्म को पेनिट्रेट करना है at the time of fertilization in the ova, लेकिन ये आसान बात नहीं है। एक एजेकुलेशन में जब कॉइटस हो रहा है तो एक एजेकुलेशन में अराउंड, अ, फाइव एम एल के आसपास स्पर्म रिलीज हो रहा है, अ, म, स-, सीमेन रिलीज हो रहा है और एक फाइव एम एल के सीमेन की क्वांटिटी में आपको पता है कि 300 मिलियन स्पर्म्स आर देयर. लेकिन ये वही स्पर्म्स हेल्दी कहे जाएँगे जब उनमें 60%, जब उनमें 60% एक ऑप्टिमम शेप एंड साइज के हैं और 40% विथ विगरस स्पीड के हैं। यदि उससे कम हुआ तो हम उसको फर्टाइल नहीं मानेंगे। सो, हम मान के चलते हैं कि इजैकुलेशन हुआ, फाइव एम एल, अ, सीमेन में 300, अ, मिलियन स्पर्म्स हैं and now they need to fertilize the ova. लेकिन ओवा तो एक सिंगल है, one single ova and 300 million sperms. अब पहुंचेगा केवल एक ही स्पर्म।
That means there is a movement inside cervix में, सर्विक्स में रिलीज हुआ है और सर्विक्स के अंदर आप देखिए फिर, अ, यूट्रस का स्ट्रक्चर देखिए तो आपको यहाँ पे सर्विक्स दिख रहा है और ये यूट्रस का दिख रहा है स्ट्रक्चर। अब ये यहाँ से यूट्रस के तरफ से आप देख रहे हैं, यहाँ पर मैं आपको फेलोपियन ट्यूब दिखा रही हूँ और फेलोपियन ट्यूब में, आ, आपको वहाँ पर, आ, एम्पुला इस्थमस जंक्शन आपको मैं दिखा रही हूँ। तो ये जो जंक्शन है, एम्पुला इस्थमस का जो जंक्शन है, actually this is the, uh, spot for the fertilization. ये दूसरा क्वेश्चन प्रतियोगी परीक्षाओं में, नीट में, आ, या के वी पी वाई में पूछा जाता है आपसे कि space, venue, place for fertilization. अब जब, अ, स्पर्म आ चुका था तो स्पर्म के यहाँ तक पहुँचने में, क्योंकि 300 मिलियन स्पर्म से किसी एक को पहुँचना है, तो वहाँ तक पहुँचने में उसको कितना टाइम लगना चाहिए? तकरीबन आधे घंटे का, तो मिनिमम आधे घंटे का टाइम लगता है उसको। और उसके बाद, उसके बाद मतलब जो स्पर्म की वाइटलिटी है वो 24 घंटे की होती है। स्पर्म्स की वाइटलिटी 24 घंटे की होती है। एट द सेम टाइम एक और ख़ास बात है, फर्टिलाइजेशन तभी होगा जब साइमल्टेनियसली ओवा और स्पर्म रिलीज होंगे। अगर स्पर्म रिलीज हो गया और ओवा रिलीज नहीं हुआ तो there will be no fertilization. Point to be noted. दो तीन चीजें मैंने खास बताई हैं। एक तो ये बताया कि 60% नॉर्मल शेप एंड साइज होना चाहिए, 40% विग्रस स्पीड होनी चाहिए। दूसरा मैंने ये बताया कि 300 मिलियन स्पर्म्स में केवल एक ही स्पर्म जाएगा, ओवा को फर्टिलाइज करेगा। तीसरी बात मैंने बताई कि स्पेस जो वेन्यू है, जो स्पॉट ऑफ द फर्टिलाइजेशन है वो क्या है, वो आपका एम्पुला इस्थमस जंक्शन है। और मिनिमम हाफ एन आवर एक स्पर्म को वहाँ तक पहुँचने में लगता है टू फर्टिलाइज। अब जब फर्टिलाइजेशन की बात हम कर रहे हैं तो now you look, corona radiata एक लेयर है, उसके नीचे आपको दिख रहा है जोना पेलुसिडा। अब जो, अ, स्पर्म है तो स्पर्म अगर, अ, फर्टिलाइज करेगा उसके पहले उसको कैपेसाइटेशन प्रोसेस से गुजरना पड़ता है। मतलब sperm has to pass through a process called capacitation. Capacitation क्या है? Embedding the head into the cell of the corona radiata. ये पिक्चर आप देख रहे हैं यहाँ पे, कैसे देखिए कोरोना रेडिएटा की जो लेयर है उसमें स्पर्म का हेड चला गया है और यहाँ पर थोड़े समय के बाद में इसका टेल इज रिमूव्ड, टेल हट जाता है, टेल कट जाता है और हेड अंदर चला जाता है। तो एम्बेडिंग द हेड कि वो वहाँ पर अंदर जा रहा है, this process is called capacitation. अब ये कैपेसाइटेशन कैसे पॉसिबल है? क्या कोई भी sperm will get into it? नहीं।
स्पर्म वही अंदर एम्बेड कर सकता है, अंदर घुस सकता है जिसमें एक खास तरह का एंजाइम है जिसको हम कहते हैं हाइलुरोनिडेज। ये हाइलुरोनिडेज जो है ये क्या करता है, देखिए ये रेडिएटा जो है कोरोना रेडिएटा, इसकी सेल्स आपस में बिल्कुल जमी हुई हैं। यहाँ पर देखिए आप बर्फ की तरह जमी हुई हैं, तो इनको वो डिस्पर्स करता है, दूर दूर करता है और इसका हेड अंदर जाता है। अंदर जाता है, फिर किस लेयर में जाता है, ये पेलुसिडा को टच करता है। पेलुसिडा को टच करने के लिए, पेलुसिडा को ब्रेक करने के लिए इसको दूसरे एंजाइम की जरूरत पड़ती है विच इज कॉल्ड एक्रोसिन। अब जैसे ये पेलुसिडा को टच करता है, पॉइंट टू बी नोटेड, क्योंकि ये जो ओवम है इसमें सेकेंड मियोटिक डिवीजन अब तक नहीं हुआ है, ये अरेस्ट हुआ था फर्स्ट मियोटिक डिवीजन में, और अब इसके बाद जैसे ही पेलुसिडा मतलब अंदर जाता है, कैपेसिटेशन, अ, होता है, स्पर्म अंदर पेनिट्रेट करता है, तब second meiotic division takes place, तब सेकेंड मियोटिक डिवीजन होता है और पूरी तरह से ओवम का स्ट्रक्चर बनता है, और उसके बाद न्यूक्लियस ऑफ द ओवम और nucleus of the sperm fuse होते हैं। So this fusion of ovum and sperm के न्यूक्लियस को हम फर्टिलाइजेशन कहते हैं। एक बार फिर से देखेंगे कि स्पर्म कॉइटस के बाद सीमेन के साथ रिलीज हुआ, सर्विक्स में आया। सर्विक्स में आकर के उसकी जो संख्या है 300 मिलियन स्पर्म्स है, उनमें से एक स्पर्म को ओवा को फर्टिलाइज करना है। ये जो स्पर्म है ये तकरीबन आधे घंटे के अंदर स्पर्म के पास पहुंचता है। किस स्पॉट में पहुंचता है? तो ये एम्पुला इस्थमिक जंक्शन में पहुंचता है। उस जंक्शन में पहुंच करके सबसे पहले आप देखो ओवा के ऊपर जो कोरोना रेडिएटा है उसको हाइलुरोनिडेज एंजाइम डिस्पर्स करता है। स्पर्म का हेड अंदर जाता है, जोना पेलुसिडा को टच करता है। जोना पेलुसिडा को टच करते ही वहां पर क्या होता है कि उसका सेकेंडरी जो, अ, जो न्यूक्लियस था, जो वो ओवम है, उसका second meiotic division is completed और अब complete ova is formed here, और ये कंप्लीट ओवा का न्यूक्लियस एंड स्पर्म का न्यूक्लियस गेट्स फ्यूज्ड, और हम इसको कहते हैं फर्टिलाइजेशन प्रोसेस अकर्ड। फर्टिलाइजेशन की प्रोसेस पूरी हो गई। जैसे ही फर्टिलाइजेशन की प्रोसेस पूरी होती है, अब ये जाइगोट बनता है। जाइगोट मतलब दो सेल बना, दो से चार बने, चार से आठ और आठ से सोलह। आप ये देख रहे हैं यहाँ पर देखिए दो सेल, टू सेल स्टेज, फिर फोर सेल स्टेज, फिर एट सेल स्टेज और सिक्सटीन सेल स्टेज। सिक्सटीन सेल स्टेज में हम इसको मोरूला कहते हैं। क्या कहते हैं? मोरूला कहते हैं। जैसे ये मोरूला डेवलप होता है, अच्छा ये सारे सारे जो काम हो रहे हैं ये दो से चार दिन के अंदर हो जा रहे हैं।
जैसे ही मोरूला डेवलप होता है, मोरूला जो है अब फिर ये 16 से 32, 32 से हम्म, आप देखेंगे कि 64 और लगभग लगभग 100 के आसपास का हम एक बॉल मान लेते हैं और ये ब्लास्टूला बनाते हैं। ब्लास्टूला में देखिए अब ये कहाँ जाते हैं, posterior part of uterine wall, मतलब फंडस में की तरफ ये आगे बढ़ते हैं और वहाँ पर इनका इम्प्लांटेशन होता है। जब ये ब्लास्टूला इम्प्लांट होने लगता है तो ब्लास्टूला का थोड़ा सा सेल आप देखो और यूटेराइन वॉल का थोड़ा सा सेल मिक्स होता है। अब ये उसकी घेराबंदी कर रहा है, ठीक है। और इसका जो ब्लास्टूला का जो पार्ट है, यहाँ पर आप देखिएगा कि ब्लास्टूला में आपको जो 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 सेल्स आ रही हैं वो दो तरह की सेल्स आ रही हैं। एक तो अंदर वाली सेल आ रही है जिनको हम इनर सेल मास कह रहे हैं, और एक बाहर वाली सेल आ रही है जिनको हम आउटर सेल मास कहते हैं। तो जो आउटर सेल मास है वो ट्रोफोब्लास्ट बनाती हैं और जो इनर सेल मास है वो एम्ब्रायोब्लास्ट बनाती है। आई बात समझ में? तो एम्ब्रायोब्लास्ट और ट्रोफोब्लास्ट अब ये ग्रो करना शुरू करती हैं। अब इनकी ग्रोथ फिर से अलग तरह से है। ट्रोफोब्लास्ट जो है प्लेसेंटा में अपना कंट्रीब्यूशन करता है और एम्ब्रायोब्लास्ट जो है वो एम्ब्रियोनिक पीरियड जो है, जो एम्ब्रायो का डेवलपमेंट है उसमें अपना हिस्सा देता है। दो चीज़ें आती हैं, आपको दो टर्मिनोलॉजी हमेशा कंफ्यूज करती होगी। एक टर्मिनोलॉजी है फीटस, दूसरी है एम्ब्रायो। तो एक टर्मिनोलॉजी जो हम एम्ब्रायो जिसको कहते हैं, प्रेगनेंसी के बाद जो पहले दो महीने की का जो भ्रूण होता है उसको हम एम्ब्रियोनिक पीरियड कहते हैं, उसको एम्ब्रायो कहते हैं। दो महीने के बाद जो भ्रूण होता है उसको हम फीटस कहते हैं। बाद के जो दो महीने के बाद का जो डेवलपमेंट है, जो विकास है, उसको हम फीटस कहते हैं और जो दो महीने तक का डेवलपमेंट है उसको हम एम्ब्रायो कहते हैं। आप सभी को पता है कि प्रेगनेंसी पीरियड में बहुत सारे चेंजेस होते हैं, हार्मोनल चेंजेस होते हैं, प्लेसेंटा फॉर्मेशन होता है थ्रू विच एम्ब्रायो जो है वो अपना फूड न्यूट्रिशन और साथ ही साथ respiratory air exchange and excretory material exchange का काम उसी के थ्रू करता है। दो चीज़ें यहाँ पर मैं फिर से बताऊंगी कि there are to cords आप देख सकते हैं यहाँ पर, एक प्लेसेंटल कॉर्ड दिख रहा है और एक अम्बिलिकल कॉर्ड दिख रहा है। एक प्लेसेंटा जो कॉर्ड है, याद रखेंगे कि प्लेसेंटा अम्बिलिकल कॉर्ड से अलग होता है। अम्बिलिकल कॉर्ड नाभि से निकलता है, प्लेसेंटल कॉर्ड जो है वो देखिए यहाँ पर उसकी ब्लास्टोसील की जो कवरिंग है वहां से वो यूनाइट हो रहा है। प्लेसेंटा में एम्ब्रायो का भी शेयर है और मैटरनल सेल्स का भी शेयर है, दोनों शेयर करते हैं, लेकिन अम्बिलिकल कॉर्ड में केवल फीटस का शेयर है।
और यही अम्बिलिकल कॉर्ड होता है जिसको हम स्टेम सेल में, स्टेम सेल जिसमें टोटोपोटेंसी होती है। टोटोपोटेंसी का मतलब होता है बच्चों कि ऐसा सेल जिसमें सारे ऑर्गन बनाने की क्षमता है। मतलब अगर कभी जीवन के किसी भाग में आपका हृदय काम करना बंद कर दे तो वो स्टेम सेल से वहाँ पर वो हृदय का निर्माण हो सकता है, लिवर का निर्माण हो सकता है, किडनी का निर्माण हो सकता है, ऐसे बहुत सारे अंगों का निर्माण हो सकता है। लेकिन ये तब संभव है जब हमने उसको सुरक्षित रखा है। And this can be done by keeping these stem cells safe in the stem cell bank right from the time of the birth to the death, till death तक इसको सिक्योर्ड करके रखा जाता है। और उन सेल को, हमारे नाम की जो सेल होती है स्टेम सेल, उसको निकाल के बॉडी के अंदर इंड्यूस कर दिया जाता है और वहाँ पर फिर उसका डेवलपमेंट शुरू होता है। Got it? तो ये जो चीज़ें हैं, ये प्लेसेंटा के बारे में हम अभी डिटेल में बात करेंगे। प्लेसेंटा की बात हमने थोड़ी सी की, हमने स्टेम सेल की बात की, अम्बिलिकल कॉर्ड की बात की। अब ब्लास्टुला तक हमने क्लीवेज देखा, क्लीवेज इसमें होलोब्लास्टिक होता है। और इसके बाद जब इम्प्लांटेशन हो गया, fundus part of uterine implantation हो गया, तो जो स्टेज आती है वो है गैस्ट्रुलेशन की स्टेज आती है। गैस्ट्रुलेशन में आप देख सकते हैं कि एक अलग तरह की कैविटी बनती है जिसको हम एंटेरॉन कैविटी कहते हैं। और एंटेरॉन कैविटी के बनते ही इसमें खास बात यह होती है कि it is lined by the mesoderm, मतलब अब एक्टोडर्म, एंडोडर्म और मेसोडर्म यहाँ पर तीनों लेयर जो हैं वो बन चुकी हैं। तो हम अपनी आगे की आ, हमारी कक्षा का जो आगे का पार्ट होगा उसमें हम अब दो चीज़ें देखेंगे कि पहला तो प्लेसेंटल हार्मोन्स हम देखेंगे और उसके बाद हम ऑर्गेनोजेनेसिस देखेंगे, पार्चुरेशन देखेंगे, साथ ही साथ लैक्टेशन देखेंगे। लेकिन अभी फ़िलहाल हम ये देखते हैं sex of the baby. Sex of the baby कैसे डिसाइड होता है? हमने ब्लास्टुला की बात की तो ब्लास्टुला तो ये पहले वीक की बात हो गई। जैसे फर्टिलाइजेशन हुआ आ, एक सप्ताह, पहला जो सप्ताह है प्रेगनेंसी का, उसमें यहाँ पर इम्प्लांटेशन तक बात पहुँच गई। Now sex of the baby ये कैसे डिसाइड होता है? आपको पता है कि ह्यूमन क्रोमोसोमल नंबर जो है वो 46 है और 23 पेयर हैं, जिनमें 22 जो हैं ऑटोसोम्स हैं और जो लास्ट 23 पेयर है वो सिक्स क्रोमोसोम है। क्योंकि ह्यूमन जो है वो हेट्रोगैमेटी शो करता है, मतलब हेट्रोगैमेटी का मतलब क्या होता है कि इसमें जो फीमेल है, फीमेल होमोगैमेटी शो करती है और मेल जो है वो हेट्रोगैमेटी शो करता है। मतलब आप देख सकते हो कि मेल का जो क्रोमोसोम है, सेक्स क्रोमोसोम, वो एक्स एंड वाई पैटर्न पे है, लेकिन जो फीमेल का सेक्स क्रोमोसोम है वो एक्स एंड एक्स क्रोमोसोम पे है। तो if I will show you the cross between the X X and X Y, तो आप देखिए यहाँ पर गैमेट बनते हैं, फीमेल गैमेट बने, ओवा बना, एक्स एंड एक्स ओवा बना और मेल जो गैमेट बने, स्पर्म बने, तो एक्स स्पर्म बना और वाई स्पर्म बना। अब इनका क्रॉस देखिए, अगर फीमेल के एक्स से मेल का एक्स बनता है तो क्या बनेगा? बेबी गर्ल बनेगा। अगर फीमेल के एक्स से मेल का वाई क्रोमोसोम क्रॉस होता है, है ना, मैचिंग करता है, तो क्या बनेगा? बेबी बॉय बनेगा। That means to make and decide और determine the sex of the baby during pregnancy is Y chromosome responsible. ये वाई क्रोमोसोम के कारण अगर वाई का मैचिंग होता है एक्स क्रोमोसोम से तभी बेबी बॉय बनता है। अगर एक्स का मैचिंग होता है एक्स क्रोमोसोम ऑफ फीमेल से तो बेबी गर्ल बनता है। मतलब 50% chance of baby girl, 50% chance of baby boy. तो this was the sex of the baby to be determined during the pregnancy period.